हलो अने वेल्कम ट्रैंड्स यहां पर देख सकते हैं यहां पर अभी फिल्हाल हमारे पास हमने टेबल ज़रूर बनाई है sql में लेकिन हमारे बास फिल्हालावी इसमें कोई नाम हमने ना फसनम में लेखा ना last name में लिखा है ठीक है अगर हमको यहां पर कोई नाम इंसर्ट कराना है और SQL query के थ्रू कराना है तो कैसे करेंगे क्या code लिखेंगे दिखेंगे मैं shortcut में दिखा रहा हूं यह दिखेंगे यह यहां पर देख सकते हैं यह code आपको type करना है insert किसमे करना है table 1 में तो यहां पर देखेंगे तो यहां पर 2 आ रहा है और यहां पर EXP करके ऐसे ऐसे करके आ रहा है ठीक है अगर आप title देखेंगे यहां पर तो यहां पर first name और last name दिया गया है ठीक है लेकिन first name और last name वहां पर नहीं आ रहा है क्योंकि हमने दिया ही नहीं है query हमने बनाई है जो वो कुछ इस तरीके की बनाई है कि इसमें हमने ना तो first name का जिक्र किया है और ना ही last name का जिक्र किया है इसके वज़ा से ये ऐसे हो रहा है ठीक है